शहरों का शहर है ये, पत्थर हैं सबके सब।
हिंदी फिल्म इंडस्ट्री के जाने माने अभिनेताओं में से एक Sunny Deol किसी न किसी वजह से चर्चाओं में बने रहते हैं। ये bollywood फिल्म इंडस्ट्री के बेहतरीन सुपरस्टारों में से एक माने जाते हैं। Sunny Deol ने अपने शानदार फिल्मी सफर के दौरान एक से बढ़कर एक फिल्में दी हैं और उन फिल्मों के जरिए दर्शकों का भरपूर मनोरंजन भी हुआ है। सनी पाजी bollywood में अपने दमदार डायलॉग और बेहतरीन अदाकारी के लिए काफी मशहूर रह चुके हैं, लेकिन जितना गुस्सा रियल लाइफ में सनी पाजी का देखने को मिलता है, उससे कहीं ज्यादा गुस्सा उन्हें रियल लाइफ में आता है। और यही वजह है कि अपने गुस्से की वजह से Sunny Deol कई बड़ी-बड़ी हस्तियों से पंगा ले चुके हैं। और इस वीडियो में आज हम आपको इंडस्ट्री के उन बड़े सुपरस्टारों के बारे में बताने वाले हैं जिनकी दुश्मनी सनी पाजी के साथ हो चुकी है। तो कमर की पेटी बांध लीजिए, आइए जानते हैं सनी पाजी के 5 बड़े दुश्मन। मेरा नाम संदीप है और आप देख रहे हैं Reel & Real Biography. इस लिस्ट में सबसे पहला नाम aamir khan का है। वैसे तो bollywood फिल्म इंडस्ट्री में aamir khan को मिस्टर परफेक्शनिस्ट के नाम से जाना जाता है, लेकिन इनका सामना Sunny Deol के साथ हो चुका है। सनी पाजी और aamir khan के बीच एक ऐसा विवाद हुआ जिस विवाद के चलते आज भी दोनों सुपरस्टारों के रिश्ते ठीक नहीं हुए हैं। आज भी Sunny Deol aamir khan से बातचीत करना पसंद नहीं करते हैं। आपको जानकर हैरानी होगी कि सनी पाजी और aamir khan के बीच 31 साल से कोई बातचीत नहीं हुई है। दोनों की दुश्मनी का कारण है उनकी फिल्मों की रिलीज डेट। दरअसल एक बार सनी पाजी की घायल और aamir khan की फिल्म दिल साथ में रिलीज होनी थी। aamir khan ने सनी पाजी से गुजारिश की कि वो अपनी फिल्म घायल की रिलीज डेट को आगे बढ़ा दे। सनी पाजी ने aamir khan की वो बात मानने से साफ इनकार कर दिया। तब से ही दोनों के बीच में बातचीत बिल्कुल बंद है। Sunny Deol और aamir khan के बीच में मनमुटाव यही नहीं थमा। आने वाले समय में एक बार ऐसा भी हुआ जब Sunny Deol की फिल्म गदर और aamir khan की फिल्म लगान रिलीज हुई। इन दोनों फिल्मों का कलेक्शन काफी ज्यादा शानदार रहा। गदर जहां एक्शन से भरपूर फिल्म थी, वहीं लगान फिल्म में aamir khan का जबरदस्त एक्टिंग देखने को मिला। अब aamir khan को इस बात की पूरी उम्मीद थी कि उन्हें फिल्म फेयर अवार्ड से नवाजा जाएगा, लेकिन हुआ इसके जस्ट उलट। aamir khan की जगह सनी पाजी को फिल्म गदर के लिए उन्हें यह अवार्ड मिला और इस बात से खफा होकर aamir khan ने यह कसम खा ली कि वो कभी भी अवार्ड फंक्शन में नहीं जाएंगे। इस लिस्ट में दूसरे सुपरस्टार का नाम है Shahrukh khan. बताया जाता है कि फिल्म डर में Shahrukh khan को Sunny Deol से ज्यादा तारीफ सुनने को मिली थी, जिसकी वजह से Sunny Deol को काफी गुस्सा आ गया। यह गुस्सा उन्होंने अपनी जीन्स की जेब को फाड़कर उतारा था। खास बात तो ये रही थी कि इस फिल्म में Sunny Deol पॉजिटिव किरदार निभा रहे थे, जबकि Shahrukh khan नेगेटिव रोल में थे।
बावजूद इसके उन्हें सबसे ज्यादा वाहवाही मिली। इस लिस्ट में अगला नाम है Ajay devgan का। फिल्म इंडस्ट्री में Ajay devgan को कम बोलने की वजह से जाना जाता है। उनके और Sunny Deol के बीच एक फिल्म दुश्मनी का कारण बनी। खबरों की माने तो लेजेंड ऑफ भगत सिंह में सनी चाहते थे कि उनके भाई बॉबी देओल को कोई अच्छा रोल मिले, लेकिन Ajay devgan ने ऐसा नहीं होने दिया, जिसके बाद Sunny Deol और Ajay devgan के बीच में अनबन हो गई। लेकिन जब Ajay devgan के पिता वीरू देवगन का देहांत हुआ तब Sunny Deol गुस्सा भुलाकर अपने भाई के साथ मिलने उनके घर गए थे। और अब Ajay devgan Sunny Deol के बेटे करण देओल को अपनी प्रोडक्शन के तले एक बड़ी फिल्म का ऑफर दे चुके हैं। यह एक साउथ की फिल्म है जिस फिल्म का नाम ब्रोचे वरे वरूरा है। इस फिल्म के राइट्स उन्होंने खरीद लिया है और इस फिल्म में वो Sunny Deol के बेटे करण देओल को लेने वाले हैं। इस लिस्ट में चौथे नंबर पर नाम आया है Akshay kumar का। Sunny Deol और Akshay kumar के बीच एक्ट्रेस रवीना टंडन को लेकर जमकर बहस हुई थी। दरअसल हुआ यूं कि एक बार शूटिंग करते वक्त रवीना ने सनी को बताया था कि कैसे Akshay kumar ने उन्हें धोखा दिया था। अक्षय संग ब्रेकअप की कहानी बताते हुए रवीना टंडन सनी के सामने फूट फूट कर रोने लगी। रवीना को रोता देखकर सनी पाजी खुद पर काबू खो बैठे और अक्षय के पास वो लड़ने पहुंच गए थे। तभी से दोनों के बीच में बातचीत सालों से बंद है। इस लिस्ट में पांचवा और आखिरी नाम है अनिल कपूर का। अनिल कपूर और Sunny Deol के बीच दुश्मनी की कहानी किसी फिल्मी स्टोरी से कम नहीं है। अनिल कपूर और सनी पाजी के बीच दुश्मनी भी एक फिल्म से शुरू हुई थी। दरअसल फिल्म जोशीले के रिलीज के दौरान क्रेडिट में Sunny Deol से पहले अनिल कपूर का नाम दिया गया था, जिसे देखकर सनी पाजी काफी भड़क गए थे। इसके बाद Sunny Deol और अनिल कपूर को फिर फिल्म राम अवतार में काम करने का मौका मिला। इस फिल्म में एक सीन था जहां पर Sunny Deol को अनिल कपूर के गले को दबाने की एक्टिंग करनी थी, लेकिन सीन में Sunny Deol को अनिल कपूर संग हुई सारी बातें याद आ गई और वो सच में अनिल कपूर का गला दबाने लगे और ये देखकर सेट पर मौजूद सभी लोग हैरान रह गए। अनिल कपूर को सांस लेने में तकलीफ होने लगी। इसके बाद वो कभी Sunny Deol से बातचीत नहीं की। तो दोस्तों, ये थे फिल्म इंडस्ट्री के वो 5 बड़े सुपरस्टार्स जो Sunny Deol के गुस्से का शिकार हो चुके हैं।